Hello everyone, welcome to my English YouTube channel. So आज की इस वीडियो में गाइस हम क्या चीज़ करने वाले हैं, टाइटल थंबनेल देखकर आपको पता ही चल गया होगा। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम वो three tips के बारे में बात करने वाले हैं जिससे आप अपने वोकेबलरी को बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हो। आप लोगों के साथ हमेशा होता होगा कि आप जब भी वर्ड्स को याद करते हो आप भूल जाते हो या आपको रिवाइज़ करने का टाइम नहीं मिलता। तो मैं आज ये जो three tips आपको देने वाला हूँ, इस three tips से आप बिल्कुल भी नहीं भूलोगे और आपका जो वोकेबलरी होगा वो काफ़ी हद तक सुधर जाएगा। तो बिना किसी टाइम वेस्टिंग के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, हो सकती है। सो टिप नंबर वन ये है कि daily learning of words continuously, लगातार आपको डेली वर्ड्स को याद करते रहना है, बीच में छोड़ना नहीं है और रिवाइज भी करते रहना है उन्हें। ये तो नॉर्मल सी चीज़ें शायद आप लोग करते भी होंगे। ये जो सेकंड टिप है ये बहुत ही ज़्यादा अलग है। ये जो सेकंड टिप ये है कि आप जिन वर्ड्स को याद करते हो आप उन्हें राइटिंग प्रैक्टिस में हमेशा यूज़ करो, हमेशा यूज़ करते रहो। जैसे आज मैंने एक वर्ड सीखा अराइव। अराइव मीन्स होता है पहुंचना। अब मैं इसे राइटिंग में कैसे यूज़ कर सकता हूँ? Arrive, like you can take example, the train has been arrived, यानी ट्रेन आ चुकी है या पहुंच चुकी है। इसी तरह अब टिप नंबर थर्ड, जो कि ये भी काफ़ी ज़्यादा हद तक इम्पोर्टेंट है आप लोगों के लिए। ये three टिप है। तीसरा टिप ये है कि आप जिन वर्ड्स को याद कर रहे हो या आप जिन वर्ड्स को याद करते हो उन्हीं वर्ड्स को अपनी डेली लाइफ में यूज़ करना। आप कहीं पे भी जा रहे हो, अगर आप का वो सिचुएशन बनता है कि हाँ इस वर्ड को मैं वहाँ पर यूज़ कर सकता हूँ, तो आपको वहाँ पर यूज़ करना है। फॉर एन एग्ज़ाम्पल, जैसे कि आप अपने दोस्तों में कहीं बात कर रहे हो और आपका कोई दोस्त नहीं आया कहीं मिलने आपसे, तो आप ये कह सकते हो he has not reached yet, वह अभी तक नहीं पहुंचा या नहीं आया। See he has not come yet, वह अभी तक नहीं आया। तो इसी तरह आप बहुत सारे वर्ड्स को अपने डेली लाइफ यूज़ में ला सकते हो। इससे क्या होगा, आप जो वर्ड्स को याद कर रहे हो वो आपकी ज़ुबान पर बिल्कुल निकलता रहेगा और आप सोचने में भी ना टाइम लगेगा और आप वर्ड्स को बहुत अच्छे तरीके से याद कर सकते हो, ध्यान रख सकते हो। सो नेक्स्ट वीडियो में हम नए टॉपिक के साथ आएंगे। So please subscribe my channel, share this video and like this video guys. Thanks, take care, bye bye.